दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि जो EPF होता है उसकी ब्याज दर क्या होती है। तो ये सब जानने के लिए वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि EPF की वर्तमान में ब्याज दर क्या है। लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे comment करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोगों का EPF अकाउंट है या नहीं। तो अब जान लेते हैं कि pf ki byajdar kaise tay hoti hai. दोस्तों, इसे आप EPF भी कह सकते हो। दोस्तों, प्राइवेट कंपनी में काम करने वाले लोगों को pf कटता रहता है जो कि एम्प्लॉयर के द्वारा काटा जाता है और इसे EPF कहते हैं। इस जमा पैसे को EPF कहते हैं जो कि रिटायरमेंट के वक्त कर्मचारी को मिलता है। इसके अलावा नौकरी छूटने पर या फिर ज़रूरत के कुछ कामों के लिए एडवांस के तौर पर या फिर पूरा EPF निकालने की अनुमति होती है। बात करें इसकी ब्याज दर की तो ये EPF हर महीने सैलरी से काटा जाता है, इसलिए इसके ऊपर ब्याज की गणना भी हर महीने की की जाती है और हर महीने की ब्याज की गणना के लिए मंथली इंटरेस्ट रेट का उपयोग किया जाता है। और अब जानते हैं कि EPF की वर्तमान ब्याज दर क्या है। तो वित्त वर्ष 2022 से लेकर 2023 के लिए EPF की ब्याज दर 8.15% घोषित की गई है। और अब जानते हैं कि EPF ka full form kya hota hai. तो EPF ka full form होता है एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड। और अब जानते हैं कि pf ka full form क्या है। तो pf ka full form सिर्फ प्रोविडेंट फंड होता है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, इसी के साथ वीडियो को खत्म करते हैं। लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अब हमने हमारी वेबसाइट भी लॉन्च कर दी है। तो अगर आप गूगल पे जाओगे, सर्च करोगे azazkaladiya तो आपके सामने हमारी वेबसाइट आ जाएगी। उसके ऊपर क्लिक करके आप हमारे और भी आर्टिकल पढ़ सकते हो। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे comment करें। दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊँ तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।